नमस्कार, मैं हूं शिवांगी और आप देख रहे हैं sarasachh. जानेंगे आज की कुछ बड़ी खबरों को विस्तार से। अब जड़ से खत्म होगा कोरोना, देश के इस डॉक्टर ने नाक से सूंघाकर ठीक की बीमारी, इंटरनेशनल जर्नल में भी छपी है रिसर्च। कोरोना ने पिछले तीन साल से दुनिया भर में कोहराम मचाया हुआ है। अब तक इसे ठीक करने का कोई फूलप्रूफ तरीका ईजाद नहीं हुआ है, लेकिन देश के एक डॉक्टर ने इसे पूरे तरीके से ठीक करने का दावा किया है। न सिर्फ ठीक करने का दावा किया है, बल्कि खुद के खोजे गए तरीके से हजारों लोगों के कोरोना से ठीक भी किया है। इतना ही नहीं, डॉक्टर द्वारा खोजे गए इस तरीके को इंटरनेशनल जर्नल में भी जगह मिली है। पंजाब में सुरक्षा के सवाल पर बोले अमित शाह, अलगाववादियों से साठगांठ ठीक नहीं, हमारी सरकार इसकी जांच कराएगी। देश के गृहमंत्री और भाजपा नेता अमित शाह ने कहा कि पंजाब में सुरक्षा बहुत बड़ी समस्या है, किसी भी दल की अलगाववादियों के साथ साठगांठ ठीक नहीं है, हमारी सरकार इसकी जांच जरूर कराएगी। पूर्व भाजपा अध्यक्ष ने यह बात नेटवर्क18 के एमडी और ग्रुप एडिटर इन चीफ राहुल जोशी से एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में कही। दो खिलाड़ियों ने किया टीम इंडिया का सबसे बड़ा टेंशन दूर, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले रोहित की टीम हुई मजबूत। रोहित शर्मा की कप्तानी में भारत ने वनडे के बाद टी ट्वेंटी सीरीज में भी वेस्टइंडीज का पूरी तरह सफाया कर दिया। इस सीरीज के दौरान दो खिलाड़ियों ने टीम इंडिया के सबसे बड़ी टेंशन यानी मिडिल ऑर्डर बल्लेबाजी की समस्या दूर कर दी। टी ट्वेंटी सीरीज में इन दो खिलाड़ियों ने लक्ष्य का पीछा और पहले बल्लेबाजी करते हुए दबाव में कई अहम पारियां खेली और इस साल अक्टूबर में होने वाली टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से यह खबर भारतीय टीम मैनेजमेंट के लिए राहत पहुंचाने वाली है। कश्मीर नरसंहार की कहानी को बड़े पर्दे पर देखने को हो जाए तैयार, रिलीज हो गया है ट्रेलर। दर्शकों को एक समय पर कश्मीर में फैले आतंक, भ्रम और भयानक दहशत की एक झलक देते हुए द कश्मीर फाइल्स का ट्रेलर आपको भावनाओं के एक रोलर कोस्टर पर ले जाता है, जो दुखद घटना के दौरान सामने आया था। फिल्म में राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता पल्लवी जोशी, प्रकाश बेलावड़ी, अनुपम खेर और मिथुन चक्रवर्ती और दर्शन कुमार जैसे सितारे नजर आने वाले हैं। तालिबान ने कांधार चेक पॉइंट पर की गोलीबारी, महिला की मौत, दो घायल। अफगानिस्तान में तालिबान के क्रूर शासन के एक और हिंसक घटना हुई है। यहां तालिबानी लड़ाकों ने एक चेक पॉइंट पर भीषण गोलीबारी की है, जिससे एक महिला की मौत हो गई है और अन्य घायल हुई। मीडिया रिपोर्ट्स में सूत्रों के हवाले से बताया गया है कि तालिबान ने एक रिक्शा पर गोलीबारी की, जो कथित तौर पर चेक पॉइंट्स पर नहीं रुका था। तीनों पीड़ित महिलाएं घर का सामान लेने के लिए बाहर निकली थी, लेकिन शनिवार की शाम उन पर गोलियों की बौछार कर दी गई।
केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर बोले, अखिलेश 100 सीट पार नहीं कर सकेंगे, 10 मार्च को कहेंगे ईवीएम बेवफा है। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 को लेकर एक रा, तरफ राजनीतिक माहौल गरमाया हुआ है। इसी कड़ी में सोमवार को बांदा में केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने चुनाव प्रचार करते हुए पहुंचे। यहां उन्होंने मीडिया से बातचीत में दावा किया है कि इस चुनाव में सपा को 100 सीटें भी नहीं मिलेगी। उन्होंने कहा कि इस बार की लहर बताती है कि बुंदेलखंड में कमल ही खिलने वाला है। अखिलेश जी सात चरणों के बाद भी 100 भी पार नहीं कर पाएंगे और 10 मार्च को उनका बयान होगा कि ईवीएम बेवफा है। ऐसे ही ताजा तरीन खबरों को देखने के लिए देखते रहें sarasachh.